ये सुनने में थोड़ा मुवी की तरह साउंड करेगा अगर मैं आपको बताऊं कि मैक्सिको के एक विलेस के एक खेत में कुछ फार्मर्स ने एक दिन कुछ वियर्ड से साउंड सुने और अगले दिन आ के देखा तो वहाँ एक वोलकानो था जो कि लगतार बढ़ रहा था वैल मैं बात कर रही हूं पैरिक्यूटिन वोलकानो के बारे में इडिस वन और सेवन नेच्टर वंडर्स ऑफ दे वर्ल्ड सु हेर आर थ्री इंटरस्टिंग फैक्ट्स अबट पैरिक्यूटिन वोलकानो यह सबसे यंगेस्ट वॉलकानो है यह 1943 में इरॉप्ट हुआ है और इसका सेवन नेच्टर वंडर्स में शामिल होने का रीजन है कि इसके बर्थ को लोगों ने खुद विटनेस किया है इसके स्टार्टिंग के येर्स में जब वॉलकानो अपने पीक पे था तो इसके ऐस्स मैक्सको सिटी में 320 किलोमेटर तक ड्रिफ्ट हुए है आगे के बढ़ते सालों में ये लेस एक्टिव हो गया और 1952 में फाइनली है डॉर्मेंट हो गया इस 20th सेंचूरी में इस वॉलकानो ने लोगों का ध्यान अपनी ओर खीचा वो भी तब जब 2nd World War चल रहा था पेडिक्यूटिन वॉलकानो के बहुत सारे रेफरेंसेज हैं कई हॉलिवूड मूवीज में और साथी बहुत सारे आर्ट वर्क में भी पर मोर सच इंट्रेस्टिंग फैक्स, स्टे कनेक्टेड